पर दो दिन पहले रावल गांदी को चानक के बता दिया था यह सोसल मीडिया पर चानक के चल रहा था चर्चा कि यह नए चानक हैं यह कहता था कि हम डमी चीफ-प्मिनिस्टर नहीं रहेंगे जब राजिपाल चलाएगा अब तो कहरा है कि वह राजिपाल के साथ हम अच्छे रिलेशन बना के रहेंगे यह जो कांग्रेस है यह भी मंगों की तरह है लोगों के साथ रहेगी यह तो काईदे से भाजपा को नाग में दम कर देना जी जो तुम बताओ तुम्हारा नेता कहां है वो रावर्ट वाडरा के को बयान आया है वो चला रहा है खैराती ताकि क्या है और इन लोगों ने सब नेरेटिव गड़ना शुरू किया कि मोधी का तेवर खतम हो गया मोधी का ग्लैमर खतम हो गया लेकिन यहां देखिए कि हर्याना में हारते ही यह नेस्नल कॉंफरेंस ने तो उसे सब जीत का जशने भी नहीं मनाने दिया का छे सीट पर तुम देगा आप पड़तो मुस्कली मुझसे कह रहे था है अबदुला इसको बगा देगा गड़न से अदर्सकों को याद होगा हम मैंने कल वाले प्रोग्राम में जो दो बाते कही थी दोनों बाते सच हुई एक एक किसान के नाम पे गुंडों के जो लाने की साजी सो रही थी साजी से सभल हुई आज उन्होंन अपने मुझसे सुखा रहा और दूसरी मने मुझसे अबदुला की ही कही थी अजरा अबदुला को भी सुली दिये the center on some of 2019 a lot of people would say look that is done and dusted irrespective of what you may feel you do of course need to work with the center for all sorts of reasons for Jammu and Kashmir not least of all development are you willing to to take a look at your relationship with the BJP and at the center afresh in order to govern and also the ρί अवर राजभबन इसरी नरे नेगर विटने रवार। तरे वर एंगर। तरे अभी आपर टाव्टनेश्टा बिल्हा लगावनार आप ए्टी एंगर।्ट प्रावंध इनापनेश्छा बिल्वाएंट थीजए करहा हैं लगावनेश्ट प्रावने कॉइल किवेड्वने ल of Jammu and Kashmir that statehood will be restored. He promised it in every single speech that he made while campaigning here. And therefore, once the government is formed, I'd like to believe that the Chief Minister will come to Delhi, talk to the Prime Minister and others and establish a good working relationship. A hostile relationship is not in the interest of the people of Jammu and Kashmir. I don't believe it's in the interest of the union government either. I don't think the Government of India will benefit in any way by having any sort of hostile or difficult relationship with Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir has enough problems as it is. We have hostile neighbours on both sides. We don't need a hostile relationship with Government of India as well. So it would be my advice to the incoming Government in JNK to move to have a good working relationship with Government of India. And at the same time, figure out a working relationship with Raj Bhavan for the duration that we are a union territory. We're going to have to figure out how to work together. Now, unfortunately, with this Lieutenant Governor, we have no relationship at all. If there has been one, it's been one that's been a little hostile rather than anything else. So we're going to have to restart from a fresh page and figure out a good working relationship there as well. Important words over there. A conciliatory tone that seems absolutely clear, Mr. region, the greater Jammu region now. In a sense, terrorism has always moved from the... वहें लिएन के साथ मिठा रिलेशन बनाना है. यह कहादा था कि हम डमी चीप पिनिश्टर नहीं रहेंगे जब राजपाल चलाएगा, तो कह़रा है कि उपर राजपाल के साथ हम अच्छे रिलेशन बना के रहेंगे, सब्सक्राइब करें लेकिन यह जो पूरी बाचीत है यह इसने जो कांग्रेस के साथ उसके सम्मन लोगों के साथ रहेगी यह कताई उसको जो है कोई इंपार्टेंस वहां नहीं विल नहीं है और अपने दंपर राज करेगा अपनी शर्तों में राज करेगा कांग्रेस के संदर में यह अपना खारा पीना बूल जाए यह दोलों जगह से यहां से तो हर्याना से बाहर हुए है कश्मीर से भी इनके हाथ में कुछ नहीं आया और यह अब इसको जवाब देना पड़ेगा मतलब काईदे से तो हर्यान देवरा जटका इसे लगा वहां यह जीत का जिसनी की गठबंदन हमारी जीत कई यह भी हैस्तियत नहीं रह गई और इसको इतना सदमा लगा कि भाई ने चौवीस घंटे बाद जो है बदाई दिया जम्मू कश्मीर की जनता को यह लगता है जो वह वाते हम लोग के सामने तो नहीं होती आप अकेले वे उमर रदल्ला इससे कैसे बात करता होगा इसका अनुवान आप लगा सकते हैं कि उसने जीत गया था मुक्मंतरी होने जा रहा है तो इसको 24 घंटे बास इसको समझ में आया समझ हो तो हमलों के काकरम देखने के कहां चुपा हुआ है और इसको बताने में शरावारी उसको भी और कांग्रीसियों को यह एक बड़ा मुद्दा है यह भी मनीजी बात है कि हम लोग अपने करकरम में बैठ के बात करते हैं यह तो काइदे से भाटपा को नाग में दम कर देना जी तेलिविजन डिवेट वह ज है और सोनिया गांदी भी नहीं आया है तो यह कैसी संदिक फैमिली है कैसा संदिक आचरण है इसका यह हरियाना जम्मू कश्मीर के चनाव पढ़नाओं के बाद पूरा देश देख रहा लेकिन उसके बाद इसको उठाए को देखे जो मनीजी अक्सर प्रदाल मंत्री मोदी कहते हैं और जिसको यह बड़े बड़े गर्व से कहते हैं कि सरकार किसी भी किसी की भी हो इको सिस्टम हमारा है तो यह बिल्कुल सही बात है कि इको सिस्टम इनीका है आनि ता आपको इको सिस्टम कहा है काईदे से एक इको सिस्टम यहां होना तो यह था लेकिन उस इको सि पहल नहीं कर रही बाजपा मैंने का साड़े पांट से जार क्रोड के उस तसकर पे बाजपा ने अभी तक एक सवाल नहीं पूछा और यह दूसरा मामला है कि वह इतने महतपूर्ट चुनाओं के बाद पूरा खांदान गायब कहा है यह यह बताए यह पहले जब पार्टी की सरकार है माल आ रहा पड़ी है सेटिंग बना के रखो जब उन्टी आएगी तो वहां देखे जाएंगे यह मोदी दुखाने ना खाएगा ना खाने देगा यह यह वही काम चला है उससे इनको आनंद नहीं आ रहा विल्कुल और आलम देखिए कि आपके एको सिस्टम का सच हैं नेशनलिस्ट उनका इनसे किसी धंका कोई नैतिक मनोवल सहयोग भी नहीं होता है इनका लेकिन उसका आलम यह होता है कि कल जब शुरुवार्ति रुजान आ रहे थे लोग मोदी को गाली देने लगे थे सो कॉल राष्टवादी भी हम जैसे कुछ लोगों को चोर करके मोदी फेल हो गया जी फेल हो गया जी यह आपका कमजोड इको सिस्टम है और इसी लिए उनके इको सिस्टम को देखिए को उनको सदमा लगा हुआ है 24 गंटे से लेकिन वह फिर नहां होके तयार हो जाएंगे फिर फेक नेरेटिव गड़ेगा वो खलियर खेराती वो संसनी अपने तो बताया उमर अब्दुल्ला का आपने महराष्ट का सुना आपने अखिलेश यादव को सुना अखिलेश यादव ने दस जो उप्चुनाब होना च्छे के नाम की गोश्टना कर दी बिना कॉंग्रेस सामती के पहले अखिलेश से सुरू करें सर्थ यह जो नटका लगा अब जम्मू कश्मीर और हर्याना में जो हुआ है उसके वाद अखिलेश यादव ने का कि हम तुम्हें एक सीट देंगे दस में से पहले दो दे रहे था कर एक देंगे ने वह मनी जी देखिए वह जो कल के परणाम आया है चुनाओं के परणाम वह बड़े गजब के हैं खासकर भाजपा के लिए और देश के लिए भी कि वह जो आखिले स्यादों आज ही यह बात क्यों क्योंकि क्योंकि कल उसने देखा यह जम्मू कश्मीर में 35 सीटों भी ल इसकी बदावलत वह जीते हैं और दूसरा क्योंकि नेशनल कांफरेंस के साथ गड़वंदज में थे तो एक वोट वह है कि नेशनल कांफरेंस का भी था अईसाने कि कोई अकेले कांगरेस के वोट वो जीते हैं अगर यह अकेले लड़ी होती कांगरेस तो इसको एक भी जीतने लाइक नहीं है एक सीट वह संबहुता वह इसलिए दे रहा है कि दोजार सताइस में को दश्पास सीटों को देके इनसे समझाओते की गुंजाइस बनी रहे अने था कांगरेस वहां पे एक सीट लड़ने लाइक नहीं हो नहीं है अखिले श्यादर में तो कह दिया स अब तो नौटी विजूतियाने पर लग गया नाटी तो बनी जी असलिए वहां लड़ाई चल ले है यह बुख्वंत्री की कूर्शी की और नाटी क्या आज कहेगा नाटी कल क्या गाएगा इसका को बरूसा नहीं है नाटी इस समय उद्धो ठाकरे को वहां पर सीएम फेस पार्टी कांग्रेस में तीन-चार मुखमंत्री पहले पड़े हैं पुराने हैं बोधपूर मुखमंत्री अपने नाम के आगे लिखते हैं उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो सही दाविदार है वह कता ही इस उद्धो ठाकरे को स्वीकार कर दे को तयार नहीं है और कांग्रेस को स्वीकार कर दे को तयार दिये तो नाटी को एक मौका मिला वह जबरदस्ति कूद गया इसके उबहर आके उसने पूरा खरदा लिख डाला एक सामना संपाथ अगवार में कांग्रेस की एक तरह से उसने त्रही कर दी संपाथ की के अंदर यह क्यों इस रायक नहीं है और रहुल गांदी को पूरा रिजेक्ट किया है उस आदमी ने तो यह अपने आप में बता रहा है कि जूतेम दाल वहां में बट रही है और आज उसने शुरुआत करिये नाटी ने आने वाले समय मनी जी और जबर दाल बटेगी और निश्चित मानिये हर्याना के रिजल्ट क के बाद तो मतलब ऐसे भी फर्स्ट बीक में जो चट चट के बार उससे पहले कुछ संभावना है नहीं है महाराष्ट में उसी दंग से चट होती है लेकिन एक आएक कॉंग्रेस के इस हार और हताते से पूरा जो एंडी गैंग में ऐसा लग रहा है कि बीजेपी से जादा चट चट नहीं आ सकती है इस पहले जरा से चिरकुट को सुन लीजे जरा सा यह अंकारी और बक्तमी जी में आज के डिप में चुनाव हुआ एक चुनाव था और जमुकश्मीर के वाशिंदों ने एक सपष्ट जनादेश दिया कि जमुकश्मीर राज्य के लोगों को बहुत मुबारक कि उन्होंने इस चुनाव में बढ़ चड़कर हिस्सा लिया और करारा जवाब दिया आप लोग भी गए हम लोग भी गए सब घूम रहे थे कोई यह नहीं मान सकता कि हर्याना में इस तरह का अब प्रत्याशित नतीजा आएगा हम सब अचंभित हैं यह अ तरह से जूते में जो आपकी भार्षा में कहा जा जूते में डाल बाटने के लिए बेचैन है इसकी बात का जवाब देकर आज आप वीडियो दिखा दिया कि याद करिए कि चार जून को जब रिजल्ट आया था सबेरे तीन जून की रात तक कोई आदमी हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में कोई आदमी कहे रहा था कि बाटपार 240 पर अटक जाएगी कोई नहीं कहे रहा था लेकिन बाटपार ने गाली वक्ता नहीं सुरू कर दिया था कि यह खराब है या कोई साजिस हो गई ठीक है उसको स्विकार किया था लेकिन यह गुंडे हैं इनको लोगत ती जानता कि मैंन अब कर चुका है पहने अंगरेस दो बार लगातार सुना हो अची करके ये अदि आ besar पी यह वी गिना मत Divi के श कोई को आया है फिरा यह प्रोफ ये तो आपको याद है नहीं आती और कई जगह तो साथ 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 साल से वापस नहीं आई है और यहां नहीं आए कभी नहीं आएगी और उसका कारण मैं अभी आपको बताए देता हूं कि सततर वरस के वहां बूपिंदर सिंग और अकेले वहां पे फेशते हुड़ा पास साल बाद चुलाओंगे बैसी तेरासी की यानि एक तरह से राजनीत के मैदान से आउट आउट अफ सील्ड होगे वह और दूसरा वहां बड़ा नेता कोई बचा तो वह बचा जिसका मनीज जिकर करते हैं रहुल गांडी का चंचा नंबर वन वह तो वह वह कांग्रेस ने पड़ गई अगला चुनाओं जो होगा वह कांग्रेस वरसेज वह कांग्रेस कर रहा हो भाजपा वरसेज आई-एन- चुनाओं के बीच होगा जैसे किसी जमाने में हुआ करता था कांग्रेस वहां सामिल वाजा होगी पार चुनाओं करता हो पांसाल बात करेंगे तो बिल्कुल और इसलिए देखिए अब कॉंग राहुल गांधी और कांग्रेस के जो गांधी पईवार के चंचे हुड़ड सब्सक्राइब करते हैं यूट्यूब कर उनका मैं सुन रहा था मैं आज ही सुन रहा था दुप दुपायर में कोई रोचे कोई से था तो उसमानों नहीं लिया लेकिन मैं नाम की लेता हो किसकी जिकर कर रहे थे और रादिव सार्दिसाइब उसके पीछे की बड़ी सी फोटो थी और वह दस पंदर वीच मिनट रही लेकिन जैसे ही वहां पर ट्रेंड बदला और यह हुआ कि कांग्रेस पीछे और भाजपा आगे तो कहें वहां से राहूल गांदी की फोटो लगा दी गई कि अब वहार रही पार्टी तो खड़ खड दो खड़ रहेगा तो इस हमें इस हम्म मैं तक चमचा गीरी करते हैं तो यह कि आप सूचिए जो आदमी इतना ज्यादा ध्यांडा रहा हो कि किसकी फोटो जा रही है याद हीना चले जाए तो यह है got it झाल झाल